नमस्कार प्रिय साथियों, मैं गंगाराम और आप देख रहे हैं ज्योतिष और समाधान। क्या आप जानते हैं कि आपके घर में जो मंदिर है, जो पूजा का स्थान है, वहाँ पर किस किस देवता की फोटो या मूर्ति होनी चाहिए और किस देवता की दो मूर्तियाँ बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए? साथियों, सभी लोग अपनी अपनी सुविधा के अनुसार अपने घर में मंदिर बनाते हैं, पूजा स्थान बनाते हैं। जिसका घर बड़ा है वह बड़ा पूजा स्थान बनाता है, जिसके घर में जगह छोटी है वह भी एडजस्ट करके पूजा का स्थान अवश्य बनाता है। जहाँ नियमित रूप से पूजा पाठ होती है, साधना होती है, वहाँ से नकारात्मक ऊर्जा और किसी भी प्रकार की ऐसी शक्ति जो आपको परेशान कर सकती है वह चली जाती है। पूजा पाठ के प्रभाव से घर में सुख शांति बनी रहती है। तो आज की वीडियो में आपके घर के मंदिर के विषय में बहुत सारी काम की बातें मैं आपको बताऊंगा, लेकिन इससे पहले मैं बात को आगे बढ़ाऊं, मैं आपको बता दूं, ज्योतिष के द्वारा अपनी समस्त प्रकार की समस्याओं के समाधान के लिए और अच्छी श्रेणी के राशि रत्न खरीदने के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। मेरा फ़ोन नंबर, मेरा व्हाट्सएप नंबर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो चलिए साथियों, विषय में आगे बढ़ते हैं। आपके घर में जो मंदिर है उसमें किसी महापुरुष की या अपने पूर्वजों की फ़ोटो देवताओं के बराबर में बिल्कुल भी न लगाएं, इससे देवी देवताओं का अपमान होता है। ये हमारे सनातन धर्म में और अन्य जो भी मुख्य धर्म हैं संसार भर में, उनमें केवल ईश्वर को ही आराध्य माना गया है, ईश्वर की आराधना को ही महत्व दिया गया है। बाकी जो महापुरुष हैं, चाहे वह कोई भी महापुरुष है, कोई ऋषि मुनि है या आपके आइडियल हैं या आपके जो भी जिनको भी आप अपना आइडियल मानते हैं, उनकी फ़ोटो आप घर में अन्य जगह सम्मानपूर्वक लगा सकते हैं, लेकिन आपके मंदिर में देवताओं के बराबर में किसी भी महापुरुष की फ़ोटो लगाना बिल्कुल गलत है, वह देवताओं का अपमान ही माना जाएगा। क्योंकि जो आपके आइडियल हैं, जो आपके श्रद्धा के केंद्र महापुरुष हैं, हो सकता है वह आपके लिए श्रेष्ठ हों, अन्य लोग जो हैं उनकी दृष्टि में या शास्त्र की दृष्टि में और बहुत सारे कारण हो सकते हैं वह आराध्य है कि नहीं है, यह एक अलग से चर्चा का विषय हो जाता है। तो कहीं ना कहीं अपने पूजा घर में, अपने साधना स्थल में आपके इष्ट देव की फोटो, छोटी अष्टधातु की मूर्ति या उनका यंत्र आदि ही मुख्य रूप से होना चाहिए। जो भी महापुरुष हैं, आपके पूर्वज हैं, उनकी फ़ोटो मंदिर में ना लगाएं, अन्य जगह उसको सम्मानपूर्वक स्थान दें। साथ ही पूजा घर में गणेश जी की दो मूर्ति भी नहीं होनी चाहिए, एक ही गणेश जी की मूर्ति या फ्रेम फोटो होनी चाहिए। दो मूर्ति होने से ऐसा अशुभ माना जाता है। दो कुबेर यंत्र आपकी पूजा घर में होना भी शुभ नहीं माना जाता। किसी प्रकार का खंडित टूटा फूटा कोई फ्रेम फोटो या अष्टधातु की मूर्ति भी आपके, या कोई यंत्र टूटा फूटा है, खंडित है आपके घर में, पूजा घर में, वह भी बहुत बढ़िया नहीं माना जाता। साथियों, मैं कामना करता हूं आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को करें सब्सक्राइब। मिलते रहेंगे ऐसी ही जानकारियों के साथ भविष्य में भी। तब तक के लिए नमस्कार।